नमस्कार, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में। आज का हमारा टॉपिक है reply to Google my business review using OpenRouter. तो दोस्तों आज हम एक बहुत ही अमेजिंग टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि कैसे आप एक ऐसा इंटीग्रेशन बना सकते हैं कि जब भी कोई न्यू रिव्यू रिसीव्ड हो आपको Google My Business से, तो ऑटोमेटिकली वो रिव्यू का आप एक auto reply जनरेट कर लें AI की मदद से। जी हाँ, पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक amazing automation and integration software है। इसके लिए क्या करना है आपको, इसके लिए आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। ट्रिगर में आपको लेना है Google my business, action step में आप लेंगे OpenRouter जो कि एक AI टूल है। यहाँ पे आप उस रिव्यू का रिप्लाई जनरेट करेंगे। फिर लास्ट एक्शन स्टेप में आपको लेना है Google My Business फिर से, और उसमें आप यहाँ पे क्रिएट रिप्लाई की मदद से वो रिव्यू का रिप्लाई भी कर देंगे। तो दोस्तों अगर आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर और उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पर मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ reply to Google my business review using OpenRouter. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पे आपकी वर्कफ्लो को। और सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो मैं टेस्ट वर्कफ्लोज वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करना चाहता हूँ। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है और इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ कर लेना है। तो चूज़ ऐप में आपको यहाँ पे सर्च करना है Google My Business, ठीक है। तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं Google My Business और नीचे से आपको Google My Business चूज़ कर लेना है। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू रिव्यू और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Google my business account. तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो Google My Business का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का।
तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है साइन इन विद गूगल और नेक्स्ट स्टेप में आपको पर्टिकुलर गूगल My Business का अकाउंट चूज़ कर लेना है, ठीक है। इधर पर मैं जा रहा हूँ सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ क्योंकि मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो गूगल My Business का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप कुछ फीस देख सकते हैं, एक है अकाउंट, दूसरा है लोकेशन नेम। तो इधर पर मैं यही रहने दूंगा, अकाउंट भी यही रहने दूंगा और लोकेशन नेम भी ऑटोमेटिकली फेच कर लिया हमारे सिस्टम ने, तो इधर पर परंपरा ही रहने दूंगा। आपको यहाँ पे आपका अकाउंट चूज़ करना है और लोकेशन नेम यहाँ पे देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा save and send test request वाली बटन पे। तो दोस्तों अब मैं जैसे ही क्लिक करूँगा save and send test request वाली बटन पे तो जो भी लेटेस्ट रिव्यू हमको रिसीव्ड हुआ होगा गूगल My Business पे वो रेस्पॉन्स हमको कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। इधर पर आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे लिखा है एट आवर्स, मतलब ये एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। मतलब जो गूगल My Business का जो कनेक्शन है Pabbly Connect के साथ वो एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें ये होगा कि जब भी कोई न्यू रिव्यू रिसीव्ड होगा तो Pabbly Connect हर आठ घंटे में चेक करेगा गूगल My Business में कि कोई न्यू रिव्यू रिसीव्ड हुआ है कि नहीं, और अगर इनकेस कोई न्यू रिव्यू रिसीव्ड हुआ है तो ऑटोमेटिकली उसका रेस्पॉन्स कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में, ठीक है। तो इधर पर मैं आपको ले चलता हूँ गूगल My Business के अकाउंट पे। तो ये है मेरा गूगल My Business का अकाउंट और इधर पर मैं रीड रिव्यूज़ पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इधर पर हमको वेरियस रिव्यूज़ शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे एक लेटेस्ट रिव्यू यहाँ पे अ मंथ अगो शो हो रहा है। Traditional dresses are really unique and good, but they can also include some western outfits in their collection, just a feedback. Okay, और इधर पर आप देख सकते हैं इसका कोई रिप्लाई नहीं है यहाँ पे। इधर पर हमको ये रिव्यू रिसीव्ड हुआ है अ मंथ अगो, जिसका रिप्लाई अभी हुआ नहीं है, ठीक है। तो इधर पर मैं यही मेरे को एक लेटेस्ट रिव्यू दिख रहा है, तो इधर पर Pabbly Connect में आ जाता हूँ और क्लिक करता हूँ save and send test request वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। Update time, date and time यहाँ पे शो हो रहा है। स्टार रेटिंग फोर यहाँ पे शो हो रही है, वही आप इधर पर देख सकते हैं, इधर पर स्टार रेटिंग फोर है, तो वो सेम रेस्पॉन्स हमको यहाँ पे रिसीव्ड हो गया है। इधर पर आप देख सकते हैं डिस्प्ले नेम में नैन्सी शर्मा शो हो रहा है, जिस पर्टिकुलर पर्सन ने रिव्यू करा है। उसके बाद रिव्यू आईडी यहाँ पे मिल गई है, नेम यहाँ पे शो हो रहा है, क्रिएट टाइम यहाँ पे शो हो रहा है और इधर पर आप देख सकते हैं कमेंट में जो रिव्यू हमको रिसीव हुआ है वो रिव्यू भी हमको कैप्चर हो गया है Pabbly Connect में, वो सेम टू सेम रिव्यू हमको यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो इधर तक आप आपके ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। मतलब कि जब भी कोई न्यू रिव्यू रिसीव्ड होगा गूगल My Business पर उसका रेस्पॉन्स कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में, ठीक है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, reply to Google My Business review using OpenRouter. तो दोस्तों OpenRouter जो है वो एक AI टूल है, इसकी मदद से आप कंटेंट जनरेट कर सकते हैं, आर्टिकल्स जनरेट कर सकते हैं और रिप्लाई भी जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही अमेजिंग टूल है, इसका हम उपयोग करेंगे। यहाँ पे एक्शन स्टेप में आ जाते हैं और इधर पर चूज़ ऐप में आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है OpenRouter, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ openrouter dot A I.
ओके, और नीचे से आपको चूज़ करना है openrouter dot A I. Action event आपको यहाँ पे चूज़ करना है क्रिएट चैट कंप्लीशंस, क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा हमारी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect openrouter dot A I account. तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो openrouter डॉट ए आई का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे डालना होगा टोकन। टोकन में बेसिकली आपको एपीआई की डालना है और आप एपीआई की कहाँ से जनरेट कर सकते हैं, तो आपको जाना है openrouter डॉट ए आई के अकाउंट पे, फिर आपको कीज़ पे क्लिक करना है, फिर क्रिएट एपीआई की की मदद से आप उधर से एपीआई की क्रिएट कर लेंगे और उसको यहाँ पे पेस्ट करना है। ठीक है, एक बार मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे हम चलते हैं openrouter के अकाउंट पे। तो ये है मेरा openrouter का अकाउंट। इधर पर आपको जाना है यहाँ पे अकाउंट्स वाले सेक्शन पे, फिर आपको जाना है कीज़ वाले सेक्शन पे। तो इधर से आप क्रिएट की पे क्लिक करके एक न्यू की क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, इधर पर आप आपकी की को कोई भी रैंडम नेम देते हैं, फॉर एग्जांपल टेस्ट, और क्रिएट पे क्लिक करके आप यहाँ से एपीआई की भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं एक न्यू की मेरे को यहाँ पे मिल गई है, तो इसको मैं यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी। ठीक है, और सिंपली यहाँ पे Pabbly Connect में टोकन वाली फील्ड में इसको कर देते हैं पेस्ट। इतना प्रोसेस करने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है सेव वाली बटन पे, और आप देख सकते हैं हमारा जो openrouter डॉट ए आई का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप कुछ फील्ड देख सकते हैं जैसे कि H T T P referrer your A I site U R L, model, X title, your site name, role और कॉन्टेंट यूजर। ठीक है, तो इधर पर आपको क्या डालना है, enter any A I site U R L here to identify the app. Example given है यहाँ पे, note you can enter any A I site U R L here to get started. Okay, तो इधर पर आप कोई भी ए आई साइट यू आर एल डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं जो एग्जाम्पल में गिवन है यही यहाँ पे डाल देता हूँ। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे मॉडल चूज़ करना है, तो यहाँ पे आपको वेरियस मॉडल मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे चूज़ करना है openrouter स्लैश ऑटो। ठीक है, उसके बाद X title your site name, आप इधर पर आपकी साइट का कोई नाम दे दें, AI साइट का नाम देना है। इधर पर हम ब्लैंक छोड़ते हैं, ये रिक्वायर्ड फील्ड नहीं है। उसके बाद आप यहाँ पे रोल चूज़ कर सकते हैं, यूज़र, सिस्टम असिस्टेंट। ओके, इधर पर यूज़र ही रहने देते हैं। और कंटेंट यूज़र बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है, इधर पर आपको क्या करना है, provide the content as per role. ठीक है, तो बेसिकली आपको यहाँ पे कमांड देना है और इधर पर ही आप वो जो आपको रिप्लाई जनरेट करना है वो आप यहाँ पे जनरेट करेंगे। तो कमांड आपको कैसे देना है, यहाँ पे आप कमांड देंगे इस तरीके से, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमको रिप्लाई जनरेट करना है तो हम यहाँ पे लिखते हैं write a reply to the review. ठीक है, ये हमारा कमांड हो गया। उसके बाद इधर पर हम डेटा मैप करेंगे प्रीवियस स्टेप से। अब आपको इधर पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ समझना है, एक तो ये जो चीज़ मैंने मैन्युअली टाइप करी और एक जो चीज़ मैं इधर पर मैप करूंगा प्रीवियस स्टेप से। ठीक है, तो आपको डेटा मैप कैसे करना है ये आप देख सकते हैं। प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है, इधर पर आपको क्लिक करना है। तो जो रिव्यू आपको रिसीव हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कमेंट में हमको यहाँ पे शो रहा है वो रिव्यू, तो हमने इधर पर मैप कर दिया। अब आपको यहाँ पे ये चीज़ समझना है, तो इधर पर मैंने ये जो प्रीवियस स्टेप से डेटा मैप करा इसको बोलते हैं मैपिंग, मतलब डेटा मैंने मैप करा, ये मैंने मैन्युअली टाइप करा। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों, अगर आप प्रीवियस स्टेप से डेटा मैप करते हैं उसकी मदद से आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट करते हैं। इसका मतलब ये हुआ जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और जो भी रेस्पॉन्स हमको रिसीव्ड होगा, मतलब जो भी रिव्यू रिसीव्ड होगा हमको हमारा वर्कफ्लो रन होने के बाद, तो वो रिव्यू ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा और ये वैल्यू चेंज रहेगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप यहाँ पे मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा। फॉर एग्जांपल मैनुअली टाइप करा हमने ये चीज़ write a reply to the review, क्योंकि ये तो कमांड है, ये हमेशा स्टैटिक रहनी चाहिए, इसलिए हम इसको मैनुअली टाइप कर रहे हैं। लेकिन जो रिव्यू नए नए रिव्यू रिसीव्ड होंगे वो हमेशा चेंज होते जाएँ, इसलिए हम यहाँ पे मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो, तो मैंने कंटेंट यूज़र में डाल दी है ये चीज़। अब मैं क्लिक करता हूँ save and send test request वाली बटन पे, तो आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। यहाँ पे हमको आईडी में आईडी शो हो रहा है, मॉडल यहाँ पे शो हो रहा है और इधर पर आप देख सकते हैं मैसेज कंटेंट में हमको यहाँ पे रिप्लाई जनरेट होके आ गया है पर्टिकुलर रिव्यू का। तो आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग रिप्लाई हमको रिसीव्ड हुआ है। Thank you for your feedback, we appreciate your suggestion. In fact we do have a some collection of western outfits as well. However, our main focus is on traditional dresses as they are our specialty and we want to ensure that we maintain the authenticity and quality of our products. We will definitely consider expanding our Western collection based on customer demand. तो आप देख सकते हैं कितना पोलाइट और कितना शानदार हमको यहाँ पे रिप्लाई जनरेट होके आ गया है, ठीक है। तो बेसिकली आप openrouter dot A I की मदद से रिप्लाई जनरेट कर सकते हैं रिव्यूज़ का, ठीक है। तो इधर पर हमने हमारे ऑटोमेशन की जो दो स्टेप है वो कंप्लीट कर लिए। हमारा जो ऑब्जेक्टिव है कि जब भी कोई न्यू रिव्यू रिसीव्ड हो हमको गूगल My Business है तो ऑटोमेटिकली पहले तो हम उसका रिप्लाई जनरेट कर लें और फिर हम एक ऐसा ऑटोमेशन बनाएं कि ऑटोमेटिकली रिप्लाई भी हो जाए वो रिव्यू का, ठीक है। तो इधर पर हम ऐड एक्शन स्टेप करेंगे और यहाँ पे आपको चूज़ ऐप में सर्च करना है गूगल My Business, ओके। तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं गूगल My Business और नीचे से आपको गूगल My Business चूज़ कर लेना है। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है क्रिएट रिप्लाई, क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Google my business account. तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो गूगल My Business का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं, या तो आपको ऐड न्यू कनेक्शन का भी ऑप्शन मिलता है। तो मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं क्लिक करूंगा सेव वाली बटन पे। अब इधर पर आप देख सकते हैं रिव्यू नेम और योर रिप्लाई। तो रिव्यू नेम में यहाँ से आपको जो भी रिव्यू रिसीव्ड हुए हैं गूगल My Business पे वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, लेकिन आपको यहाँ से रिव्यू यहाँ पे सिलेक्ट नहीं करना है। आपको यहाँ पे जो मैप बटन है इसको ऑन कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे मैपिंग का ही इस्तेमाल करना है, जिससे हमको हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट हो। तो रिव्यू नेम हम यहाँ से मैप कर देते हैं प्रीवियस स्टेप से। इधर पर आप देख सकते हैं नेम हमको रिसीव हुआ था, ये रिव्यू नेम है, ये हमने मैप कर दिया, ठीक है। और उसके बाद योर रिप्लाई में आपको यहाँ पे जो कंटेंट जनरेट करा है आपने, मतलब जो रिप्लाई जनरेट करा है ai की मदद से, वो आपको यहाँ पे मैप करना है। जो रिप्लाई हमने जनरेट करा है वो हमने यहाँ पे मैप कर दिया, ठीक है। फिर आपको क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल गया है। कमेंट में आप देख सकते हैं ये जो रिप्लाई हमने जनरेट करा है वो रिप्लाई हमको यहाँ पे रिस्पॉन्स में शो हो रहा है, जो कि एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स है, ठीक है। और इधर पर आप देख सकते हैं अपडेट डेट एंड टाइम भी यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर डेट एंड टाइम पे हमारा रिप्लाई चला गया है। तो आइए चेक करते हैं। मैं आपको ले चलता हूँ गूगल My Business पे।
और इधर पर मैं करता हूँ रिफ्रेश। और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं जस्ट नाउ एक रिप्लाई चला गया इस पर्टिकुलर रिव्यू पे, जो कमेंट हमको रिसीव हुआ है बाय नैन्सी शर्मा। तो इधर पर रिस्पॉन्स फ्रॉम दी ओनर की साइड से हमको यहाँ पे रिप्लाई शो हो रहा है, ठीक है। तो ये वो सेम टू सेम रिप्लाई जो हमको रिसीव हुआ है openrouter की मदद से, और यहाँ पे हमने पोस्ट भी कर दिया उसको ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। आइए समराइज़ करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Google my business, trigger event हमने लिया न्यू रिव्यू, एक्शन स्टेप में हमने लिया open router dot A I, action event हमने लिया क्रिएट चैट कंप्लीशंस। तो हमने पर्टिकुलर रिव्यू का यहाँ पे रिप्लाई जनरेट करा है ai की मदद से, और उसके बाद हमने लास्ट एक्शन स्टेप में लिया Google My Business, फिर से एक्शन इवेंट हमने लिया क्रिएट रिप्लाई, जिसकी मदद से हमने जो रिप्लाई जनरेट करा उसको हमने रिप्लाई भी कर दिया, पोस्ट भी कर दिया Google My Business पे पर्टिकुलर रिव्यू के लिए, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं बिना किसी कोडिंग स्किल्स के। अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंडिकेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपकी कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।